काफी शारे लोग यह सोच रहे हैं कि इस मोशम के अंदर गर्मियों के मुशम में क्या हम एक नया पपी लेना चाहिए मेरे भी काफी क्लाइंट हैं जिन्हों ने मुझे पूछा है कि सर यह क्या इस मोशम में हम एक नियू पपी लेके आ सकते हैं तो आज सारा डाउट के मैंने बहुत ज़्यादा गरम निकलने वाले हैं इसमें टैंप्रेचर राजस्थान चाहिर में आगर आप देखें तो फिफ्टी प्लस चला जाता है तो इतनी गर्मी में कि न्यू पपी लेना हमारे लिए सई रहेगा या कोई दिक्स का काम तो नहीं है तो समझने की कर लेना उसके बीडर के पास या उसके एरिये के अंदर कहीं पार्व वाइरस तो नहीं फैला हुए डॉक के अंदर यदि ऐसा है तो आपको क्या है कि पपी वह जो बीडर होगा वह एक अच्छा बदब साफ सुद्रा करके और अच्छे तरीके से देगा या पैट्स वाला कर सकते हैं तो बहुत ही बैस्ट होगा यह जो गर्मियों के टाइम में एक न्यू पपी लेना फिर भी यदि आप सोचते हैं कि नहीं यह मुझे एक अच्छी डील मिल रही है या मैं जिस ब्रीडर से ले रहा हूं जिस पैट्शॉप से ले रहा हूं वह ट्रस्टेबल परस हैं तो आपको यह द्यान रखना है कि पपी को दोपैर में आप यह देख लिए शुबह 9 बज़े से लेकर साम को 6 बज़े तक आपको भार नहीं निकालना पपी को बिल्कुल भी रूम में रखना है कोशिश करें कूलर और फैन की अंदर रखें तो ज्यादा बैस्ट होगा यह लोंग कोट के पपी है ठीक है तो अगर आप जहें लोंग कोट के जर्मन शेफ़र हैं या शाइब नहीं है इस टाइप के पपी हैं तो अगर आप एसी प्रोवाइड करवा सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा लेकिन एसी का टेंप्रेचर भी इतना ही होना चाहिए कि को जुखाम ना लग जाए ठीक है कि हम लोगों को जब ज्यादा कूल करती है तो हम लोगों को मजाने लगता है में जोए करते हैं और अगर हमें ठंड भी लग रही है तो हम चादर वगेरा होड़के बैढ़ जाते हैं ठीक है लेकिन डॉक के कैस में ऐसा नहीं होना चीए ह हम जैसे नॉर्मली बैठें चल रहा है हमें ठंड नहीं लग रही ना में गर्मी लग लिए इतना ही टेंपरेचर हमें एक न्यूव पपी को देना है ठीक है कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका जो बोड़ी का टेंपरेचर है वो थोड़ा अलग होता है तो उन्हें जल्दी स लेकिन यहीं को देंदिया तो हैब तो गर्मी के टाइम में यहीं महीने का ठीक है एक ज्माइन का रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं आएगी जैसे ही वो बढ़ा होगा तो पूरे-पूरे दिन रात उसको एकाल में नहीं रखना मैंने बता ना मैं विदूस्ते नो बज़े से लेके शाम को छे बज़े तक या पांच बज़े तक वह डिपेंड करता है आपके अरिये में गर्मी कितनी है ठीक है उसके बाद यदि आपने यूप लेने जाते हैं तो आपको वैक्षिन तो लगवानी पड़ेंगी और वैक्षिन क्या होती है कि कई के बार ग और आप अपने वैट से अच्छे से कंचल किए आपको जो वैट है वह आपको एक सही गाइड़ करेगा कि आपको किस तरीके से आपको डॉक को वैक्षिन करवानी है किस तरीके रखना है अब इस मोसम के अंदर गर्मी के मोसम में हमें कौन-कौन से पपी लेने चाहिए इस अब जब खूपेर करेंगे थन्ड के अब गर्मी गर्मी तो यह ओता है दूसरी बात है कि अंदर जो पपी आते हैं वह काफी ज़्यादा परिशान होते हैं ठीक है और गर्मी के अंदर जो बड़े बालों वाले पपी हैं उनके गर्मी वरदास नहीं होती है तो आप वोई आपको यह करूँगा कि अगर आप 2-5 महीने का पपी लें यह तीन महीने का पपी लें तो ज्यादा बैस्त है ठीक है आप अपने ब्रीडर को बोल दो कि भाया आप इसी सारी वैक्षिन करवा के रखिए ठीक है और हमें पूरा रिकॉर्ड चाहिए वैक्षिन का और जितने ए और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो काफी टाइम तक रख लेते हैं फिर भी उन्हें नहीं होती को रखना कैसे है ठीक है एक चीज हो गई अब जब आप धाई तीन महीने का पपी ले आते हैं तो आप उसमें काफी चीजें कर सकते हैं खाने में जिसके बोड़ी के अंदर का सब्सक्राइब करें जैसे मैंने बताता हूं है कि आज से 20-25 साल पहले काफी लोग यह यूज में लेते थे अपने काउ को को खिलाते थे गोंद कती रहाता है तो यह वह किसी भी किराने की दुकान पर मिल जाएगा और उसकी फोटो जो है वह भी आपको पर आ रही होगी त यह आप एक लार्ज डॉक्त रखने हैं तो आप उसको दो चमज दे दीए यह यह दिस्मोल डॉक्त पीड़ है तो आप उसको हाफ या वन चमज दे सकते और गोंद कतीरा देने से पहले आप अपने डॉक्टर से अपने वैटनेरियन से जरूर पूछ लेना कि इसो कितनी मा और जो फूड है अगर आप उसको उसकी मातरा कम करके दही और चाच की मातरा बढ़ा दें तो ज्यादा बैस्तों का गर्मियों के टाइम में डॉक्त जितना थंडर खाना खाएगा तो उतना ही अच्छे तरीके से रहेगा फूड क्या होता है कि वार्क जैसे हम हाई कोई भी डूक के हा तरकत ना करें कि जैसे कई बार देखा जाता है लोग धूप के अंदर ले जाते हैं पपी को tor box तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और इस वीडियो को उन लोगों तक जरूर शेयर कर देना जो लोग नया पपी लेने जा रहे हैं यह जिन्हों ने अभी नया पपी लिया है ठीक है और यह इस चैनल पर पहली बार रहे हैं तो सब्क्राइब कर लें और बने रहे हैं इस चैनल सुल में हैं प्रप्ड़ कर दो दो एंडिया यह झाओ कर दो दोड़कर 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 अवर सब्स्द आ अड़कर पहल़कर इस प्रवब कर दोड़कर दोड़कर